Hello friends, welcome to learning Mantra. मेरा नाम है Lokesh Dhaka और आज हम बात करने वाले हैं चंद्रमा के बारे में तथा साथ ही देखेंगे सोलर Lunar Eclipse क्या है। तो लेक्चर के साथ बने रहें। सबसे पहले एक जोक सुनाता हूँ। एक बार एक लड़का होता है, एक लड़की को प्रपोज करने चला जाता है। लड़की से कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ। तो लड़की कहती है मैं किसी और से प्यार करती हूँ। तो लड़का थोड़ी देर चुप रहता है, फिर कहता है अच्छा तेरी माँ को बताऊँगा। तो आइए video को शुरू करते हैं। ये है हमारा Solar सिस्टम, इसको हमने पहले देख लिया था। तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो हम करने वाले हैं अपने चंद्रमा के बारे में। आइए चंद्रमा के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट Facts जानते हैं, वो क्या हैं। शुरू करते हैं video को। तो सबसे पहली जो चीज़ है कि चंद्रमा का जो डायमीटर है वो है तीन हज़ार चार सौ पचहत्तर किलोमीटर। और आपको पता होगा कि चंद्रमा जो है वो ऑर्बिट कर रहा है पृथ्वी को। चंद्रमा का पृथ्वी से जो डिस्टेंस है वो है तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर के आसपास है। चंद्रमा का जो सरकमफेरेंस है वो है दस हज़ार छः सौ साठ किलोमीटर है। पृथ्वी का ये लगभग चालीस हज़ार पचहत्तर किलोमीटर है। तो चंद्रमा जो है वो पृथ्वी से लगभग चार गुना छोटा है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो चंद्रमा है वो एक पृथ्वी का चक्कर लगभग सत्ताईस पॉइंट तीन दिन में लगाता है। सेम उसका जो रोटेशन है वो भी सेम है और रेवोल्यूशन है वो भी सेम है। तो पृथ्वी का भी उतने दिन में चक्कर लगाता है, खुद का भी उतने दिन में चक्कर लगाता है। इसीलिए हमें पृथ्वी से हमेशा चंद्रमा की एक ही सतह दिखाई देती रहती है। जो चंद्रमा का टेम्परेचर है वो दे रखा है। ये रात का टाइम होता है तो माइनस दो सौ तैंतीस डिग्री तक चला जाता है और जब दिन का टाइम होता है तो एक सौ तेईस डिग्री तक चला जाता है। जो चंद्रमा है, ऐसा माना जाता है कि चंद्रमा की जो एक साइड है, डार्क साइड, वो मतलब एक तरफ चंद्रमा के एक तरफ कभी रोशनी नहीं जाती। एक्चुअली ये एक गलत बात है। बेसिकली क्या होता है, चंद्रमा जो है वो हमेशा ही सूर्य के मतलब उसका आधा हिस्सा सूर्य की तरफ रहता है। जब चंद्रमा पृथ्वी परिक्रमा कर रहा होता है तो अब ये जो फ्रंट का हिस्सा इस पे पड़ रहा है, इस तरफ है दिन और इस तरफ है रात। जब ये चक्कर लगा के यहाँ पे जाएगा तो ये जो हिस्सा बनेगा तो इस तरफ का जो दिन होगा और इस तरफ रात हो जाएगी। जब हम पृथ्वी से खड़े होकर यहाँ इस तरफ देखेंगे तो हमें चंद्रमा बिल्कुल ब्लैक कलर का दिखाई देगा, मतलब दिखाई नहीं देगा। इसको कहते हैं न्यू मून अमावस्या। और जब सामने से फ्रंट पे हमें यहाँ पे पृथ्वी है और पृथ्वी पे इस तरफ दिन है और इस तरफ रात है। जब रात वाले टाइम पे हम चंद्रमा की तरफ देखते हैं तो चंद्रमा का ये हिस्सा हमें दिखाई देता है। इस हिस्से में बेसिकली हमें चंद्रमा चमकता हुआ दिखाई देता है, तो इसको कहते हैं फुल मून, मतलब पूर्णिमा। तो चंद्रमा की दो बेसिकली मेन फेज हैं, फुल मून और न्यू मून, पूर्णिमा और अमावस्या।
अगली जो चीज़ है, चंद्रमा जब हम पृथ्वी से देखते हैं तो चंद्रमा का 59 परसेंट हिस्सा हमें पृथ्वी से दिखाई देता है, आपको दिखाई दे रहा होगा फोटो में भी। अगली जो चीज़ है वो है कि पर चंद्रमा का जो सबसे ऊंचा पर्वत है उसका नाम है लाई ब्यूटी माउंटेन, लगभग दस हज़ार मीटर ऊंचा है, लगभग दस किलोमीटर ऊंचा है। जो पृथ्वी पर जो tides आते हैं, ज्वार आते हैं, उनका जो कारण है वो है चंद्रमा की ग्रेविटी। इस वीडियो में हम समझेंगे tides, ज्वार क्या होते हैं। देखो क्या होता है, समुंदर में पानी का स्तर अलग-अलग होता है। कई बार समुंदर में पानी का स्तर बदल जाता है, जिसका कारण होता है सूर्य और चंद्रमा की ग्रेविटी। पानी का जब स्तर ऊपर उठता है तो पृथ्वी के ऊपर चंद्रमा और सूर्य की ग्रेविटी की वजह से ऐसा फर्क पड़ता है, उनको कहते हैं ज्वार। लेकिन इस पर ज़्यादा असर चंद्रमा का पड़ता है, क्योंकि चंद्रमा पृथ्वी के ज़्यादा नज़दीक है और वे चंद्रमा की ग्रेविटी की वजह से पृथ्वी के ऊपर दो उभार आते हैं, एक बिल्कुल चंद्रमा के बिल्कुल सामने और एक उसके बिल्कुल अपोजिट। तो ये दो हैं, ये हैं हाई टाइड कह सकते हैं, उच्च ज्वार। तो ये दो बुल्स हो रहे हैं, इसका कारण है पृथ्वी एक तरफ तो चंद्रमा खींच रहा है और दूसरी तरफ पृथ्वी अपने आप को बैलेंस करने के लिए सेम बराबर वजन पीछे की तरफ डाल रही है। जैसे आपने कई बार बाल्टी उठा के चले होंगे या हाथ में कोई सामने कोई आपने बोरी वगैरह या कोई ऐसा वजन उठा लिया हो तो आप पीछे की तरफ थोड़े झुक जाते हैं, उसका कारण होता है आगे का वजन। ऐसे ही पृथ्वी अपने आप को बैलेंस करने के लिए भी पानी का स्तर बदल देती है और कुछ पृथ्वी की रोटेशन की वजह से ऐसा हो जाता है। तो जनरली किसी भी जगह पर दिन में दो ज्वार आते हैं, दो भाटे आते हैं। तो चंद्रमा की वजह से ज्वार भाटों में काफ़ी डिफरेंस दिखाई देता है। दूसरी बात है, ज्वार भाटों की जो ऊंचाई है उसमें निर्भर करता है कि वो समुद्र कितना खुला हुआ है। जैसे पैसिफिक ओशन में ज्वार ज़्यादा ऊंचे नहीं आएंगे क्योंकि काफ़ी खुला समुद्र है। जो जगह काफ़ी मतलब नैरो है वहाँ पर ज्वार ऊंचे आते हैं। सूर्य की वजह से भी पृथ्वी के ऊपर काफ़ी असर दिखाई देता है उसकी ग्रेविटी का, लेकिन चंद्रमा की बजाय सूर्य काफ़ी दूर है, जिसकी वजह से वो इतनी एनर्जी नहीं लगा पाता, इतनी ग्रेविटी नहीं लगा पाता कि वो पृथ्वी के ऊपर स्थित पानी को अपनी तरफ खींच के। इस वजह से सूर्य की वजह से ज़्यादा ऊंचे ज्वार नहीं आते हैं। लेकिन सूर्य और चंद्रमा जब एक ही लाइन में होते हैं, इसको कहते हैं सिजगी। ये शब्द ध्यान रखना है। जब मान लो पूर्णिमा का दिन है, फुल मून है, तो तीनों के तीनों एक ही लाइन में होते हैं। और न्यू मून जैसे अमावस्या है, इस दिन भी तीनों एक लाइन में होते हैं, इस दिन बहुत ऊंचे ज्वार आते हैं। वैसे तो ज्वारों को हाई टाइड और लो टाइड कहते हैं जो डेली आते हैं, लेकिन जब सूर्य और चंद्रमा और पृथ्वी एक ही लाइन में होते हैं तो ये बहुत ऊंचे ज्वार होते हैं, तो इनको हाई टाइड नहीं स्प्रिंग टाइड कहा जाता है। और दूसरा जो जगह है वो है हाफ मून, जब सूर्य और चंद्रमा और पृथ्वी तीनों 90 डिग्री एंगल पे हो तो इसे हाफ मून कह सकते हैं। और यहाँ पर सबसे नीचे ज्वार आते हैं जिन्हें नीप नीप टाइड कहा जाता है। इसका कारण है जो चंद्रमा वो अपनी तरफ खींचता है और सूर्य है वो अपनी तरफ खींचता है। चंद्रमा और सूर्य की वजह से एक हाई टाइड और लो टाइड में काफ़ी डिफरेंस दिखाई देता है। जो पूर्णिमा और अमावस्या है उस दिन मतलब तैरने का अच्छा दिन नहीं माना जाता, क्योंकि उस दिन ज्वार बहुत ऊंचे होते हैं। जो चंद्रमा है वो पृथ्वी से हर साल दूर हो रहा है, लगभग 3.8 सेंटीमीटर हर साल पृथ्वी से दूर चला जाता है। पर अगर हम चंद्रमा का अध्ययन करें तो इसे सेलेनोलॉजी कहा जाता है और चंद्रमा को फॉसिल प्लेनेट के नाम से भी, जीवाश्म ग्रह के नाम से भी जाना जाता है। अगर कोई इंसान चंद्रमा के ऊपर जाकर अपना वजन मापता है तो चंद्रमा की जो ग्रेविटी है वो पृथ्वी से छः गुना कम है, लगभग साढ़े सोलह प्रतिशत जो चंद्रमा की ग्रेविटी है। तो अगर कोई इंसान पृथ्वी पर साठ किलो का है तो उसका वजन मात्र चंद्रमा पर दस किलो रह जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। जो पृथ्वी की है ग्रेविटी काफ़ी हाई है और जो चंद्रमा है उसकी ग्रेविटी काफ़ी वीक है, साथ में उसका वजन जो है वो बेसिकली कम है, इस वजह से भी उसकी ग्रेविटी कम है। जो पहला जो स्पेसक्राफ्ट था चंद्रमा पर पहुंचने वाला वो था लूना वन, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में ये चंद्रमा पर पहुंचा था। चंद्रमा की जो डार्क साइड होती है, जो डार्क साइड है ये जो दिखाई नहीं देती, इसको कहते हैं सी ऑफ ट्रांक्विलिटी। पहला शब्द है सुपर मून। सुपर मून का मतलब क्या है, जब पृथ्वी और चंद्रमा अपने बिल्कुल नियरेस्ट पॉइंट पे होते हैं। जैसे आप देख पा रहे होंगे जो चंद्रमा है वो पृथ्वी के बिल्कुल एग्जैक्टली एक सर्कल में चक्कर नहीं लगा रहा, ये एक शेप है, इलेप्टिकल शेप कह देते हैं। इसमें चंद्रमा कभी दूर चला जाता है तो कभी बिल्कुल नज़दीक आ जाता है। तो बेसिकली क्या है, जब चंद्रमा पृथ्वी से बिल्कुल अधिकतम दूरी पर होता है इसको कहते हैं apogee, और जब बिल्कुल नज़दीक होता है इसको कहते हैं perigee. जब पृथ्वी चंद्रमा से अधिकतम दूरी पर होती है तो उसको कहते हैं अपभू, और जब पृथ्वी चंद्रमा के बिल्कुल नज़दीक होती है तो उसको कहते हैं उपभू। ऐसा ही सेम शब्द आपको सुनने मिलेगा पृथ्वी और सूर्य के मतलब रेफरेंस में। आप देखेंगे जब पृथ्वी सूर्य के बिल्कुल नज़दीक होती है उसको कहते हैं perihelion, perihelion. और जब पृथ्वी सूर्य के बिल्कुल दूर होती है तो इसको कहते हैं aphelion. अब perihelion और aphelion इसको कहते हैं अपसोर, अपसोर, और इसको कहते हैं उपसोर।
जब जनवरी का जो महीना होता है, तीन जनवरी के दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे नज़दीकी पॉइंट पर होती है और चार जुलाई के दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे दूर पॉइंट पर होती है। ये आपको ध्यान रखना है। और पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा एंटी क्लॉकवाइज लगाती है, ये आपको पहले ही पता है। तो बेसिकली सुपर मून का मतलब क्या है, जब चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नियरेस्ट पॉइंट पर आ जाता है तो जब नज़दीक आ जाता है तो उस दिन हमें चंद्रमा मतलब और ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है। इस घटना को कहते हैं सुपर मून। अगली जो चीज़ है, अगला जो शब्द है वो है lunar calendar. अब चंद्रमा के हिसाब से कैलेंडर कैसे बनाया थोड़ा उसको समझ लेते हैं। Lunar calendar क्या होता है बेसिकली, जैसे सूर्य का चक्कर लगाती है पृथ्वी, वैसे ही चंद्रमा पृथ्वी का चक्कर लगाता है। ये चक्कर जब चंद्रमा एक बार पूरा कर देता है तो एक चक्कर का एक महीना माना जाता है। भारत का जो कैलेंडर है वो चंद्रमा के हिसाब से बनाए गए थे पहले, उनमें क्या चीज़ें आपको ध्यान रखनी वो शुरू करते हैं। ये है फुल मून, मतलब सूर्य की जो किरणें हैं वो सीधी पड़ रही हैं चंद्रमा के ऊपर और ये किरणें रिफ्लेक्ट होकर हमें दिखाई देती हैं, जिसकी वजह से इसको कहते हैं पूर्णिमा फुल मून। चंद्रमा फिर लगभग सत्ताईस दिन में एक चक्कर पूरा करता है और बेसिकली ये लगा लो कि यहाँ से और यहाँ तक धीरे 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 चंद्रमा धीरे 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 आकार में छोटा होता रहता है। इसको कहते हैं कृष्ण पक्ष। और ये दिन आ जाता है अमावस्या का। इस दिन चंद्रमा के बैक साइड पे सूर्य किरणें गिर रही हैं, इस वजह से पृथ्वी से हमें ये दिखाई नहीं देता, क्योंकि पृथ्वी हर चौबीस घंटे में अपना एक रोटेशन करती है तो हमें चंद्रमा दिखाई देता रहता है। लेकिन जैसे जैसे उसके एंगल बदलते हैं तो वे हमें आकार में छोटा और छोटा होता दिखाई देता है। एक दिन ऐसा आता है जिस दिन वो बिल्कुल दिखाई नहीं देता, उसको अमावस्या कहते हैं। उसके बाद अगले दिन से दोबारा से फिर चंद्रमा धीरे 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 बड़ा होता है, इसको कहते हैं शुक्ल पक्ष। तो ये एक महीना है बेसिकली जो चंद्रमा के आधार पर बनाया गया है। ऐसे ऐसे बारह महीने कैलेंडर्स में बनाए गए हैं। उन कैलेंडर को भारतीय कैलेंडर के नाम से जाना जाता है। बेसिकली जैसे एक राजा था, राजा का नाम था कनिष्क। कनिष्क नाम के राजा से माना जाता है कि उसने एक कैलेंडर चलाया था। हालांकि बहुत सारी जगह इसको सातवाहन वंश के अलग राजा के नाम पे भी दिखाया गया है, तो इसमें काफ़ी मतभेद हैं कि ये कैलेंडर उसने चलाया था कि नहीं चलाया था। तो जो शक कैलेंडर चलाया था वो चलाया था अठहत्तर एडी में, और अठहत्तर एडी में चलाया था। इसमें बारह महीने होते हैं और बारह महीने पहला महीना होता है चैत्र का और आखिरी महीना होता है फाल्गुन का। फ़िलहाल जो है आज तारीख है मान लो तेईस अगस्त दो हज़ार बीस, तो इस हिसाब से इसका भाद्र का भाद्रपद कह देते हैं, भाद्र का जो महीना है वो चला हुआ है और 1942 का साल चल रहा है। क्योंकि जो भी साल होगा ग्रेगोरियन कैलेंडर, जो जनवरी फरवरी वाला जो कैलेंडर उसको ग्रेगोरियन कैलेंडर कहते हैं, वो 2020 चल रहा है और उसमें से अगर आप अठहत्तर घटा देंगे तो ये 1942 ईस्वी आ जाता है। ये भारत का नेशनल कैलेंडर है। 22 मार्च को इसका न्यू ईयर था उन्नीस सौ सत्तावन में, तो 22 मार्च को ही इसका मतलब भारत सरकार ने इसको अडॉप्ट कर लिया था। तो भारत का नेशनल कैलेंडर कौन सा है? तो उसका नाम है शक संवत। दूसरा एक और कैलेंडर है, उसका नाम है विक्रमी संवत। विक्रमादित्य नाम के राजा के नाम से माना जाता है कि उसने एक कैलेंडर चलाया था, सत्तावन बीसी में चलाया था। मतलब अगर आज के दिन 2020 साल चल रहा है तो इसके हिसाब से ये साल 2077 चल रहा है। जो भी साल होगा ग्रेगोरियन कैलेंडर, उसमें सत्तावन साल अगर हम जोड़ दें तो उससे विक्रमी संवत का साल निकल आता है। इसका जो पहला महीना होता है वो वैशाख का होता है और आखिरी महीना होता है वो चैत्र का होता है। बेसिकली अगर आपसे पूछ लिया जाए, कन्वर्जन पूछ लिया जाए कि ये बताओ शक कैलेंडर को ग्रेगोरियन में, ग्रेगोरियन कैलेंडर को विक्रमी में या विक्रमी को शक में कन्वर्ट करो, तो आपको इस डायग्राम से याद रखना है। जैसे ग्रेगोरियन कैलेंडर में 2020 चल रहा है, अगर आपको विक्रमी संवत की तरफ जाना है तो आपको 57 प्लस करने हैं, अगर विक्रमी से ग्रेगोरियन में आना है तो 57 माइनस करने हैं। अगर आपको ग्रेगोरियन से शक की तरफ जाना है तो आपको 78 माइनस करने हैं, और अगर शक से ग्रेगोरियन की तरफ आना है तो 78 प्लस करने हैं। और शक से सीधा किसकी तरफ जाना हो, विक्रमी संवत, तो 78 ये ऐड करने हैं और सत्तावन ये ऐड करने हैं। इस हिसाब से आपको ध्यान रखना है कि किस तरीके से हमें कैलेंडर्स को कन्वर्ट करना है। lunar कैलेंडर के बाद अगली जो चीज़ आपको ध्यान रखनी है वो है blue moon. Blue moon का मतलब क्या है वो समझ लेते हैं। blue moon का मतलब सिंपल सा है कि एक महीने में जब दो पूर्णिमा आ जाए उस घटना को blue moon नाम की घटना से जाना जाता है। इसमें कहीं ऐसा नहीं है कि जो चंद्रमा वो नीले रंग का दिखाई देता है। दूसरा आपको ध्यान रखना है कि ये घटना कभी भी फरवरी महीने में नहीं हो सकती है, क्योंकि फरवरी महीने में 28 या 29 दिन होते हैं और blue moon नाम की घटना होने के लिए कम से कम 30 दिन होने जरूरी हैं। हमने दो चीज़ समझ ली थी, apogee और perigee. Apogee का मतलब है अपभू, जब चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी अधिकतम हो जाए तो चार लाख लगभग छः हज़ार किलोमीटर हो जाए। तो जब चंद्रमा और पृथ्वी के बीच की दूरी न्यूनतम हो जाए तो इसको कहते हैं perigee, मतलब उपभू तीन लाख चौंसठ हज़ार। अब बेसिकली क्या है, अगली जो चीज़ हमें समझनी है वो है lunar eclipse. तो इसको हम समझेंगे एक video के साथ। Lunar eclipse के साथ साथ ही हम समझेंगे solar Eclipse, ये दोनों के दोनों ग्रहण को समझेंगे। इस video में बात करने वाले हैं सूर्य ग्रहण के बारे में।
तो सूर्य ग्रहण क्या होता है उसको आइए जानते हैं। सबसे पहले आपको पता है कि जो चंद्रमा है वो पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता है। पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में चंद्रमा लगभग 27.3 दिन ले लेता है। सूर्य ग्रहण किसे कहते हैं? जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी तीनों एक ही स्ट्रेट लाइन में आ जाए और चंद्रमा सूर्य को ढक ले, जिसकी वजह से हमें सूर्य की रोशनी दोपहर में भी दिखाई ना दे, उसे सूर्य ग्रहण कहा जाता है। देखो, जिसके ऊपर ग्रहण लगता है इसका मतलब वो हमें दिखाई नहीं देने वाला। अगर चंद्र ग्रहण होगा इसका मतलब चंद्रमा के ऊपर कोई ऐसी चीज़ आ जाएगी, जैसे पृथ्वी की परछाई आ जाती है जिसकी वजह से चंद्रमा दिखाई नहीं देता पूर्णिमा के दिन भी। ऐसे ही सूर्य जो है दोपहर के समय में भी दिखाई नहीं देता, उसके आगे चंद्रमा आ जाता है, जिसकी वजह से उसके ऊपर ग्रहण लग जाता है। इस सिचुएशन को कहते हैं सूर्य ग्रहण। अब जो चंद्रमा आप देख पा रहे होंगे, चंद्रमा की जो परछाई है वो पृथ्वी के ऊपर पड़ रही है और वहाँ जो पीछे की तरफ जो सूर्य है वो हमें दिखाई नहीं दे रहा। वैसे तो एक महीने में चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर को पूरा कर देता है, इस हिसाब से तो हर महीने सूर्य ग्रहण लगना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता। चंद्रमा की जो रेवोल्यूशन की जो जगह है वो बेसिकली इलिप्टिकल है, पूरी की पूरी सीधी नहीं है। चंद्रमा हमेशा एक ही दूरी पर नहीं रहता, वो perigee मतलब सबसे नज़दीक भी होता है, apogee मतलब सबसे दूर भी होता है, जिसकी वजह से कुछ ही ऐसी सिचुएशंस बनती हैं जब वो सूर्य और पृथ्वी के बीच में बिल्कुल एग्जैक्टली एक ही सीधी लाइन में आ जाए। जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे होगे, तो जैसे आप देख पा रहे हैं जो चंद्रमा है वो कैसे तिरछा घूम रहा है। हमेशा चंद्रमा के ऊपर रोशनी गिरती रहती है सूर्य की, लेकिन अलग-अलग एंगल्स की वजह से ऐसा होता है कि कई बार चंद्रमा सूर्य के आगे आ जाता है और कई बार नहीं आ पाता। साथ में पृथ्वी पर 70% पानी है, तो कई बार ग्रहण लगता है तो वो ग्रहण की परछाई जो है वो पृथ्वी के पानी के भाग पर पड़ती है, जैसा कि आप तस्वीर में देख पा रहे हैं। जब चंद्रमा सूर्य को ढकता है तो अलग-अलग तरीके के ग्रहण होते हैं, जैसे पार्शियल, एनुलर और टोटल। पार्शियल का मतलब है जो चंद्रमा है वो सूर्य को पूरा नहीं ढकता, उसके कुछ हिस्से को ढक लेता है। ऐसा लगता है मानो सूर्य के आगे बादल जैसी कोई चीज़ आ गई हो, मतलब सूर्य का काफ़ी बड़ा हिस्सा हमें ऐसे कैसा दिखाई देता रहता है। जैसा कि अब आप फोटो में देख रहे हैं तो चंद्रमा की जो परछाई है वो कुछ हिस्से पर ही पृथ्वी पर पड़ रही है, पूरी की पूरी परछाई सूर्य के आगे नहीं है। अब आप देख पा रहे होंगे जैसे इस हिस्से, इस तरीके का ग्रहण लगता है जैसा कि फोटो में दिखाया गया है कि चंद्रमा की तरह कटा हुआ सूर्य दिखाई देता है।
एनुलर जो होता है उसमें क्या है कि चंद्रमा सूर्य को ढकता तो है लेकिन पूरा नहीं ढकता, उसका कुछ हिस्सा फिर भी बाहर की तरफ चारों तरफ से दिखाई देता है। ये ऐसा कब होता है? जब चंद्रमा पृथ्वी से अधिकतम दूरी पे हो और उसके बाद ग्रहण लग जाए। जैसा कि आपने देखा, ऐसी सिचुएशन को रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं। बाहर की जो एरिया है वो आग की तरह चमकता हुआ दिखाई देता रहता है। ये अलग-अलग फ़ोटोज़ में आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से ग्रहण लग रहा है। और तीसरा जो ग्रहण होता है उसको कहते हैं टोटल इक्लिप्स। पूरी तरीके से जब सूर्य को चंद्रमा ढक लेता है, जब जब पृथ्वी जो है और चंद्रमा की दूरी सबसे कम होती है, तो चंद्रमा जो है वैसे तो सूर्य से 400 गुना छोटा है, लेकिन सूर्य से 400 गुना दूर भी है, जिसकी वजह से जब वो पृथ्वी के बिल्कुल नज़दीक होता है और उस समय पर वो पूरे के पूरे सूर्य को ढक लेता है। ऐसी सिचुएशन को टोटल solar Eclipse कहा जाता है, पूर्ण सूर्य ग्रहण। ऐसा बहुत ही कम होता है, ये साल दो साल में एक बार होता है। इसी समय पर सूर्य का कोरोना दिखाई देता है, जिसको कोरोनाग्राफ की मदद से देखा जा सकता है, जैसा हमने पहले समझा। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। इस video में हम बात करने वाले हैं lunar eclipse, मतलब चंद्र ग्रहण। तो आइए शुरू करते हैं। चंद्र ग्रहण का मतलब है पूर्णिमा के दिन जब हमें चांद पूरा दिखाई देना चाहिए तो सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा एक ही सीधी लाइन में आ जाए, जिसकी वजह से जो चांद है वो हमें दिखाई ना दे, उस पर पृथ्वी की परछाई गिर जाए, तो चांद दिखाई नहीं देगा तो चांद पर ग्रहण लग जाएगा, तो इसको कहते हैं चंद्र ग्रहण। चंद्र ग्रहण जो है बेसिकली दो प्रकार का होता है, एक होता है अम्ब्रल या उम्ब्रा कह देते हैं और एक होता है पीनुम्ब्रा। बेसिकली अम्ब्रा का मतलब है जब पूरा का पूरा चंद्रमा उस पर ग्रहण लग जाए तो फुल मून इक्लिप्स हो जाए, और पीनुम्ब्रा का मतलब उसके कुछ हिस्से पर ही, मतलब पार्शियल अगर lunar eclipse होता है तो उसे पीनुम्ब्रा कहा जाता है। कई बार क्या होता है, चांद रेड कलर का दिखाई देता है जिसे ब्लड मून कहा जाता है। ब्लड मून क्या है, जब सूर्य की किरणें पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में गिरती हैं तो उसमें से एटमॉस्फेयर से टकरा के और वे जो रेड कलर की जो किरणों का जो वेवलेंथ है वो चंद्रमा के ऊपर गिरता है, जिसकी वजह से हमें चंद्रमा रेड कलर का दिखाई देता है, जिसे ब्लड मून कहा जाता है। चंद्र ग्रहण के बारे में और हमें क्या पता होना चाहिए, बेसिकली जो चंद्र ग्रहण है वो एक साल में लगभग तीन बार अधिकतम लग सकता है। किसी किसी साल में एक बार, किसी में एक बार भी ना लगे और किसी में अधिकतम तीन बार तक लग सकता है। और जो चंद्र ग्रहण है, पूरा चंद्र ग्रहण मतलब उम्रा जो चंद्र ग्रहण है वो कुछ ही मिनट के लिए होता है। बाकी जो वैसे चंद्र ग्रहण की जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास तक हो सकती है। अलग अलग एंगल्स में आप देख पा रहे हो कि किस तरीके से lunar eclipse लग रहा है। एक जोक सुनाता हूँ। एक बार एक लड़का होता है तो वो डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर साहब मेरे दोनों पैर बहुत नीले पड़ रहे हैं, पता नहीं क्या हो रहा है। तो डॉक्टर बहुत सारे चेकअप वगैरह करता है, सब कुछ ठीक मिलता है, लेकिन उसको समझ में नहीं आता कि क्या दिक्कत हो रखी है। तो डॉक्टर आखिर में कंक्लूजन में पहुंचता, भाई तेरे पैर काटने पड़ेंगे। तो डॉक्टर उसके दोनों पैर काट देता है। काफ़ी टाइम हॉस्पिटल में रहता है, उसके बाद उसको नकली पैर चढ़ा दिए जाते हैं। अब कुछ दिनों के बाद वे नकली पैर होते हैं वो भी नीले पड़ने शुरू हो जाते हैं। फिर वो डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर साहब देखना ये भी नीले पड़ रहे हैं। तो वो कहता है, ओ भाई तेरे तो पैंट रंग छोड़ा है। तो आज का कार्यक्रम समाप्त करते हैं। क्या मैं आपको समझा पाया? इस video को लाइक करें, शेयर करें, Subscribe करें। Thank you.